नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. साल 2021 में राहु कुछ राशियों पर मेहरबान तो रहेंगे, लेकिन कुछ राशियों के लिए संकट भी खड़ी करेंगे। तो 2021 में राहु किनको करेंगे मालामाल और वो लकी राशियाँ कौन सी हैं जिनको नहीं होने देंगे कभी कोई परेशानी, यानी हर कष्ट से बाहर निकाल ही लेंगे राहु आपको। तो चलिए समझते हैं विस्तार से। पहले बात करेंगे मेष राशि की। मेष वालों, पूरे साल आपके धन भाव में राहु रहेंगे। अब राहु जहाँ रहते हैं ना, आकस्मिक ही चीजें करते हैं जीवन में। अब धन भाव पे बैठे हैं तो धन भी आकस्मिक रूप से देंगे, यानी पूरे साल अचानक धन प्राप्ति के योग बनते रहेंगे। प्रॉपर्टी, जमीन, इन मामलों में आप बड़े लकी रहेंगे क्योंकि राहु आपको भर भर के देने हैं। तो यकीनन आप अगर लेना चाहते हैं तो फिर प्रयास तेज कर दें। दिमाग का आप जहां भी प्रयोग किया जाएगा, बुद्धि से जो प्राप्त हो सके वो आपको जरूर देंगे। विशेषकर विद्यार्थियों के लिए अच्छा वक्त है। जो वृषभ वाले हैं, 2021 में राहु आपके लग्न में बैठे हैं। अब राहु के मृगशिरा नक्षत्र में होने से थोड़ा तनाव तो देंगे, इसलिए 2021 में किसी पर भी आंखें बंद कर भरोसा ना करें, चाहे वो आपका जीवन साथी हो या फिर कितना ही करीबी क्यों ना हो। हर जगह दिमाग यूज करें और दाम्पत्य जीवन में तनाव देगा राहु, क्योंकि सप्तम भाव में दृष्टि भी है और केतु भी है। लेकिन जैसे ही रोहिणी नक्षत्र में आएंगे तब धीरे धीरे 27 जनवरी से राहत है। जो मिथुन वाले हैं उनके लिए राहु आपके 12वें भाव में है। अब आपके खर्चों पर बेहिसाब बढ़ोतरी, ऊपर से ढैया चल रही है। शुरुआत में राहु धनहानि कराएंगे, लेकिन फरवरी के महीने से आर्थिक रूप से धीरे धीरे चीजें ठीक होने लगेंगी। खासकर अगर आप विदेश यात्रा करना चाहते हैं, जो विद्यार्थी है विदेश में पढ़ाई करना चाहते हैं, विदेश में धन कमाने के लिए आप कुछ करना चाहते हैं, विदेश में नौकरी व्यापार चाहते हैं, तो फिर ये वक्त बहुत अच्छा है। कर्क वालों, आपके एकादश भाव में राहु रहेंगे। अब यहाँ पर क्या होगा, छप्पड़ फाड़ सफलताएं मिलेंगी, क्योंकि शुरुआत में राहु जो है, जो व्यापारी हैं, उनको जबरदस्त लाभ देंगे। जीवन साथी के साथ समय भी अच्छा बिताएंगे और संतान को सफलता मिलेगी। खासकर जो सरकारी नौकरी करते हैं उनके लिए ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि प्रमोशन और तबादले के योग भी बने हुए हैं। तो कर्क वालों, आपके लिए ये वक्त बहुत अच्छा है। जो सिंह वाले हैं उनके दसम भाव में राहु बैठेंगे। अब दसम भाव में राहु के रहने से नौकरी व्यापार में थोड़ी परेशानियां आ सकती है, तो आप अपने पारिवारिक जीवन में भी थोड़ा बहुत तनाव महसूस करेंगे। हालांकि जनवरी के अंत में जब राहु यहाँ पर रोहिणी नक्षत्र में आएंगे, यानी फरवरी के महीने से आपके जीवन में राहत मिल रही है और आगे भी मिलेगी। खर्चे कम होंगे, धन बढ़ेंगे और जीवन का तनाव भी थोड़ा कम होगा। तो सिंह वालों के लिए राहु फरवरी के महीने से अच्छा फल देंगे। जो कन्या वाले हैं उनके नवम भाव यानी जिसको हम भाग्य का भाव कहते हैं, राहु विराजमान है। अब कष्ट तो देंगे, क्योंकि यहाँ पर देखिए, हालांकि फरवरी के महीने से थोड़े कष्ट में कमी आएंगे, लेकिन पिता के साथ संबंध बेहतर बनाए रखिए। इस समय लंबी दूरी की यात्रा करने से थोड़ा बचिए या फिर बहुत संभल के, और आपके भाई बहनों को भी कष्ट हो रहा है। हालांकि उच्च शिक्षा की तैयारी कर रहे जो विद्यार्थी हैं, फरवरी के महीने से आपके जीवन में खुशियां लौट रही हैं, तो फिर अच्छे परिणाम मिलेंगे, पढ़ाई में फोकस रहेगा, रिजल्ट अच्छे आएंगे। जो तुला वाले हैं, ढैया चल रही है, अब अष्टम भाव में राहु है। अब यहाँ क्या होगा, देखिए राहु मानसिक कष्ट देंगे आपको, शॉर्टकट के तरीके से धन कमाने के लिए प्रयासरत करवाएंगे राहु, यानी उन चीजों में लिप्त कराएंगे जैसे लॉटरी, जुआ, सट्टा, लेकिन मत जाइए क्योंकि यहाँ नुकसान है। ससुराल पक्ष के लोगों से हालांकि आपको राहत मिलेगी, उधर से आपका मानसिक मनोबल बन, बना रहेगा, उनके साथ रिश्ते बेहतर होंगे, लेकिन मार्च के महीने से संभल के ही रहिएगा, जरूरत से ज़्यादा किसी भी चीज़ में भटकाव से बचिए। जो वृश्चिक वाले हैं, 2021 में राहु आपके सप्तम भाव में, अब किसी भी प्रकार का धन के मामलों में थोड़े सावधानी रखिए, क्योंकि थोड़ा सा दाम्पत्य जीवन में भी तनाव है। हालांकि व्यापारियों के लिए अच्छा है, जो लोग जॉब करते हैं उनको भी बड़ी सफलता मिलेगी। इस समय लंबी दूरी की यात्रा प्राप्त करने के अवसर भी बनेंगे, जिसका फायदा आपको मिलता रहेगा। धनु वालों, देखिए आपके ऊपर साढ़े साती जो है ना अंतिम चरण में चल रही है, ऊपर से ये जो राहु देव है आपके छठे भाव में आ गए हैं। अब शत्रु विरोधी ये आपके पांव के नीचे होंगे। जो विद्यार्थी हैं, प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उनको मेहनत का फल मिलेगा, लेकिन खर्चे बढ़े हुए हैं। लंबी दूरी की यात्रा के योग बन रहे हैं राहु। हालांकि फरवरी मार्च के महीने से जीवन में सामान्य गति से एक सब कुछ में ठहराव देंगे, तो आप इसके लिए तैयार रहे। जो मकर वाले हैं, साढ़े साती छाती के ऊपर चल रही है और राहु देव आपके पंचम भाव में विराजमान है। अब कष्ट तो होगा, क्योंकि घर, परिवार, लव रिलेशनशिप थोड़ी दिक्कतें हैं, तो हर जगह आपको तोल-मोल कर बोलना होगा, कम बात करना होगा, मीठा वचन रखना होगा। इस समय संतान के प्रति थोड़ी सी आपकी चिंता है। जो विद्यार्थी हैं पढ़ाई पे फोकस करना तो चाहेंगे पर रुकावट है, तो गायत्री मंत्र पढ़िए, आपका सही समय पे सही डिसीजन ले पाएंगे। हालांकि मार्च के महीने से लव रिलेशनशिप में सुधार होगा और आप लव मैरिज भी कर पाएंगे। जो कुंभ वाले हैं उनके लिए राहु आपके चतुर्थ भाव में, अब 2021 की बात हम कर रहे हैं, तो राहु पारिवारिक सुख में थोड़ा सा तनाव दे रहे हैं, लेकिन मार्च के महीने से आपके कार्य क्षेत्र में सफलता एक बार फिर से जो दौर चलता है आपके जीवन में वो चलेगा। कोई प्रॉपर्टी संबंधी कोई भी विवाद है तो उसका पक्ष आपके पक्ष में फैसला आएगा, तो प्रॉपर्टी संपत्ति का लाभ होगा, धन भी आएगा और रा-, राहु आकस्मिक लाभ भी करवाएगा, लेकिन फिर भी संभल के। जो मीन वाले हैं तृतीय स्थान पे राहु रहेंगे, आपका साहस, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आप अपने शत्रुओं को पराजित कर पाएंगे क्योंकि आपकी वाणी अद्भुत रहेगी, आपका दिमाग एक्टिव रहेगा। इसमें यात्रा के भी योग बनेंगे और यात्रा से आपको लाभ भी मिलेगा। कम्युनिकेशन साधनों से जबरदस्त फायदा मिलेगा और लव रिलेशनशिप में मार्च के महीने से बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे। तो राहु यहाँ पर आपके जीवन में खुशियाँ भर रहे हैं, तो इन खुशियों के पल को आपको संयोग कर रखना है। क्या करें कि सब कुछ और अच्छा हो जाए? ज़्यादा कुछ नहीं, आप गणेश जी की उपासना करें। फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव।